तो चलिए बनाते हैं आज Veg Pizza घर पे ही। सबसे पहले गुनगुने पानी में चीनी को अच्छे से घोल लेना है, फिर डालेंगे यीस्ट और इसे साइड के रख देना है। उसके बाद हम लेंगे मैदा, उसमें डालेंगे हम गेहूँ का आटा और फिर डालेंगे नमक, इसे मिक्स कर लेंगे, थोड़ा सा दही और थोड़ा सा तेल डाल के इसे पहले अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये ईस्ट का मिक्सर एकदम सेट है। अब इसे डाल के अच्छा सा एक डो तैयार कर लेना है, रनी सा डो होगा। ये देखिए ऐसे आप जब करेंगे तो ये भागेगा डो। तो बस इसे रख देना है सेट होने के लिए। बस Pan गरम करना है और कुछ वेजीज़ को सौटे कर लेना। आप यहाँ पे अपनी मनपसंद वेजीज डाल सकते हैं, पूरी छूट। यहाँ पे मैंने प्याज, शिमला मिर्च और टमाटर यूज़ किया है। बस इसे अच्छे से सौटे कर लेना है, थोड़ा नमक डाल के और हल्का पूरा नहीं गलाना, हल्का गला लेना और ऑरिगेनो और चिली फ्लेक्स से सीजनिंग कर देनी है। कि देखो कितना अच्छा फर्मेंट हो चुका है। बस सूखे आटे में अच्छे से डस्टिंग करके हाथों में लगा के और इसे आप धीरे धीरे ऐसे फैला देना है। परफेक्ट राउंड शेप में कर लेना है एकदम अच्छे से।
तो बस।
ये ऑलमोस्ट अब हो चुकी है। अब हम एक फोक लेंगे और ऐसे कर लेंगे और बस Kadhai को कर लेंगे गरम। आप चाहे तो तवा Pan में भी बना सकते हैं और इसे डाल के लो फ्लेम पे ढक के कुक होने देंगे। तो पिज़्ज़ा बेस हमारा एक साइड से सिक गया है और बस इसे हम पलट देंगे। पलटने के बाद ही हम इसके ऊपर से पिज़्ज़ा सॉस लगाएँगे। ढेर सारी लगाना, बहुत ही अच्छा फ्लेवर ऐड करेगा ये। तो बस यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा सॉस को अच्छे से लगा दिया है, पूरा अच्छे से भर के। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ी सी वेजीज, पहले थोड़ी सी डालेंगे, उसके बाद हम इसमें डालेंगे ढेर सारी चीज़, वो भी ग्रेट करके। यहाँ पे मैंने चीज़ डाल दिया है एकदम ग्रेट करके भर के। मुझे ना चीज़ बहुत ही पसंद है तो मैं ना भर भर के चीज़ डाला है। और उसके बाद से हम डालेंगे वेजीज़ और बस वेजीज़ डालने के बाद हम इसे सीजनिंग कर देंगे सेम ऑरिगेनो और रेड चिली फ्लेक्स से, और इसे फिर ढक देंगे और लो फ्लेम पे 10 से 15 मिनट तक पकाएँगे। हमारी चीज़ भी मेल्ट हो जाएगी और हमारा जो दूसरे साइड से जो पिज़्ज़ा बेस था वो भी कुक हो चुका होगा। आप एक बार ऐसा चेक कर लें तो ये और कम्प्लीटली कुक्ड है।
तो।
बस इसे गर्मा गर्म प्लेट पे निकालो, ये देखो एकदम मस्त लग रही है। और बस इसे काटो, खाओ और थोड़ा सीजनिंग कर लेना चिली फ्लेक्स और ऑरिगेनो से, और फिर टमाटो केचप भी डाल सकते हो आप। खाओ पियो मज़े करो।